नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं अमृत उपाध्याय। आइए जल्दी से आज के हेडलाइंस पर डालते हैं नजर। ग्रामीण विकास मंत्रालय ने राज्यों के लिए पेनल्टी क्लॉज का किया प्रावधान। प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के लक्ष्यों को हासिल न कर पाने वालों पर लगेगी पेनल्टी। पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ हैं लक्ष्य से काफी पीछे। खराब जलवायु हॉटस्पॉट वाली जगहों में एक्यूट हंगर में भारी वृद्धि। 18 मिलियन लोग विश्व में भुखमरी की कगार पर, प्रभावित देशों को मुआवजा देने की अपील। और डोमिसाइल को लेकर सुप्रीम कोर्ट का एक महत्वपूर्ण फैसला, कहा देश में केवल एक डोमिसाइल नहीं है, राज्यों के लिए अलग डोमिसाइल का प्रावधान। चलिए खबरों की शुरुआत करें, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस बुलेटिन को पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो अमृत उपाध्याय 007 इस टेलीग्राम चैनल पर जाइए, यहां आपको रोजाना इस बुलेटिन की पीडीएफ हासिल होती है। चलिए खबर शुरू करें। हाल ही में केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने राज्यों के लिए पेनल्टी क्लॉज पेश किया है। यह पेनल्टी क्लॉज प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के लक्ष्यों को हासिल न कर पाने को लेकर बनाया गया है। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना अप्रैल 2016 में शुरू की गई थी। यह केंद्र सरकार की प्रमुख ग्रामीण योजना है। योजना के तहत सरकार ने 2.95 करोड़ आवासों को बनाने का लक्ष्य रखा था। योजना के लाभार्थियों की पहचान सामाजिक आर्थिक जाति सर्वेक्षण 2011 से की गई थी। योजना को पूरा करने के लिए प्रारंभिक समय सीमा मार्च 2022 तय की गई थी। समय सीमा को कोविड महामारी के कारण मार्च 2024 तक दो साल और बढ़ा दिया गया था। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के पास उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार अगस्त 2022 तक 2.02 करोड़ घरों का निर्माण किया जा चुका है। इसका मतलब है कि लगभग तिरानवे लाख आवास अभी और बनाए जाने हैं। पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ और ओडिशा के साथ साथ असम चार ऐसे राज्य हैं जो अपने लक्ष्य से बहुत ज्यादा पीछे हैं। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने सभी राज्य सरकारों को एक सर्कुलर भेजा है जिसमें छह पेनल्टी क्लॉज शामिल किए गए हैं। यदि फंड जारी होने के बाद आवास की स्वीकृति में एक माह से अधिक समय की देरी होती है तो राज्य सरकार पर पहले महीने की देरी के लिए रुपया दस प्रति आवास और बाद के महीने की देरी के लिए बीस रुपये प्रति आवास का जुर्माना लगाया जाएगा। इसी प्रकार यदि लाभार्थी की पहली किश्त में मंजूरी की तारीख से सात दिनों से अधिक की देरी होती है तो राज्य सरकारों को दस रुपये प्रति सप्ताह की दर से भुगतान करना होगा। सर्कुलर में यह भी बताया गया है कि यदि राज्यों के पास केंद्रीय धन उपलब्ध नहीं है तो कोई भी जुर्माना नहीं लगाया जाएगा। राज्यवार आंकड़ों की बात करें तो छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल आवास के लक्ष्यों को पूरा करने में सबसे पीछे हैं। केंद्र सरकार ने अभी तक छत्तीसगढ़ में 12 लाख और पश्चिम बंगाल में 11 लाख घरों के लिए फंड जारी नहीं किया है। इन दोनों राज्यों का फंड विभिन्न चूकों के कारण इस वित्तीय वर्ष के लिए रोक दिया गया था।
अन्य राज्यों में असम ने सात लाख आवास को मंजूरी नहीं दी है और ओडिशा ने नौ लाख आवासों को मंजूरी नहीं दी है। वहीं ढाई लाख आवास महाराष्ट्र में और दो लाख आवास बिहार में भी अभी तक नहीं बन पाए हैं। आपको बता दें कि संसदीय समिति की एक रिपोर्ट में भ्रष्टाचार और भुगतान में देरी को ग्रामीण योजनाओं के क्रियान्वयन में सबसे बड़ी बाधा के रूप में पेश किया गया था। एक्यूट हंगर ऑक्सफैम की एक रिपोर्ट से पता चला है कि दुनिया के सबसे खराब जलवायु हॉटस्पॉट वाले स्थानों में पिछले छह वर्षों में एक्यूट हंगर में भारी वृद्धि देखी गई है। इस रिपोर्ट का नाम hunger in a heating world है। रिपोर्ट में बताया गया है कि छह वर्षों में जलवायु परिवर्तन से सबसे ज्यादा प्रभावित दस देशों में एक्यूट हंगर 123 प्रतिशत बढ़ गई थी। इनमें Somalia, Haiti, Djibouti, Kenya, Niger, Afghanistan, Guatemala, Madagascar, Burkina Faso और जिम्बाब्वे शामिल हैं। इन सभी देशों ने पिछले दो दशकों में बार बार एक्सट्रीम वेदर या फिर चरम मौसम का सामना किया है। विश्व खाद्य कार्यक्रम द्वारा जारी रिपोर्ट्स के अनुसार इन देशों में अनुमानित 48 मिलियन लोग तीव्र भूख से पीड़ित हैं, जबकि 18 मिलियन लोग भूखमरी के कगार तक पहुँच गए हैं। विश्व कृषि एवं खाद्य संगठन के अनुसार एक्यूट हंगर या तीव्र खाद्य असुरक्षा की स्थिति तब बनती है जब व्यक्ति पर्याप्त भोजन का उपभोग करने में असमर्थ हो जाता है और इससे व्यक्ति के जीवन या आजीविका को तत्काल खतरा पहुँच जाता है। रिपोर्ट में कहा गया है कि एक्सट्रीम वेदर या चरम मौसम कम आय वाले देशों में भूख से बचने की गरीब लोगों की क्षमता को छीन रहे हैं। उदाहरण के लिए सोमालिया अपने सबसे खराब सूखे का सामना कर रहा है, जिससे 10 लाख लोग अपने घरों को छोड़कर भाग गए हैं। जलवायु परिवर्तन के कारण भीषण गर्मी की लहरें और बाढ़ जैसी चरम मौसम की स्थिति पैदा हो रही है, जो खाद्य संसाधनों को भी समाप्त कर देती है। उदाहरण के लिए पाकिस्तान में बाढ़ ने फसलों और खेतों की ऊपरी मिट्टी को बहा दिया है और खेती के बुनियादी ढांचे को नष्ट कर दिया है। ग्वाटेमाला में मक्के की फसल का लगभग 80 परसेंट खराब मौसम के कारण नष्ट हो गया। इसके अलावा इस क्षेत्र में कॉफी संकट भी पैदा हो गया है, जिसने कमजोर समुदायों को सबसे ज्यादा प्रभावित किया है और कई लोगों को अमेरिका में शरण लेने के लिए मजबूर किया है। रिपोर्ट के अनुसार देशों के आपसी संघर्ष और आर्थिक व्यवधान भी वैश्विक भूख का एक प्रमुख कारण है। इन कारणों में से कोविड 19 भी शामिल है। प्रदूषण फैलाने वाले औद्योगिक राष्ट्र जैसे कि जी ट्वेंटी दुनिया के तीन चौथाई से अधिक कार्बन उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार हैं, जबकि 10 जलवायु हॉटस्पॉट सामूहिक रूप से सिर्फ शून्य दशमलव एक तीन प्रतिशत के लिए जिम्मेदार हैं। रिपोर्ट में अमीर देशों से अपने उत्सर्जन में भारी कटौती करने और कम आय वाले देशों को मुआवजा देने की अपील की गई है। इधर सुप्रीम कोर्ट ने डोमिसाइल को लेकर एक महत्वपूर्ण फैसला हाल ही में दिया। फैसले में कहा गया है कि राज्य पुनर्गठन कानून या कोई अन्य दिशा निर्देश नागरिकों के देश के किसी भी हिस्से में रहने और बसने के अधिकार को कम नहीं कर सकते। मामला तेलंगाना में तैनात अधिकारी का है। अधिकारी का तर्क था कि आंध्र प्रदेश के विभाजन के समय वो हैदराबाद में तैनात थे और उन्हें तेलंगाना का स्थानीय अधिकारी माना जाना चाहिए।
आंध्र प्रदेश राज्य पुनर्गठन अधिनियम 2014 के प्रावधानों के तहत अधिकारी को आंध्र प्रदेश की डोमिसाइल जारी की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर कहा कि देश में केवल एक डोमिसाइल है और राज्यों के लिए कोई अलग डोमिसाइल का प्रावधान नहीं है। कोर्ट ने इस मामले पर आगे कहा कि संविधान के तहत भारत राज्यों का एक संघ है। हर राज्य का हर हिस्सा भारत का एक अभिन्न और अविभाज्य अंग है। गौरतलब है कि संविधान के अनुच्छेद उन्नीस पाँच में सभी नागरिकों को भारत के राज्य क्षेत्र के किसी भी भाग में घूमने, बस जाने और निवास करने का मूल अधिकार दिया गया है। मूल अधिकारों की रक्षा सुप्रीम कोर्ट करता है। अनुच्छेद 19 के तहत दिए गए अधिकारों की रक्षा केवल राज्य के खिलाफ मामलों में की जाती है। देश की शीर्ष अदालत ने यह भी कहा कि जब एक राज्य विभाजित होता है तो राज्य सरकार के कर्मचारियों और अधिकारियों को भी दो राज्यों में विभाजित किया जाता है। ऐसा विभाजन नियमों, विनियमों और दिशा निर्देशों के आधार पर किया जाता है। हालांकि ऐसे नियमों, विनियमों और दिशा निर्देशों को मौलिक अधिकारों के साथ मिलाकर देखा जाना चाहिए। प्रतिष्ठित साइंस जर्नल में प्रकाशित एक नए अध्ययन से शनि के वलय या रिंग्स के बनने के कारण का पता चला है। इसके अनुसार सौर मंडल की शुरुआत में शनि ग्रह साढ़े चार अरब साल पहले बना था, लेकिन इसके रिंग्स लगभग 100 मिलियन साल पहले ही दिखाई दिए थे। 2004 से 2017 तक शनि की परिक्रमा करने के बाद कैसिनी ने भी इसी तरह के अवलोकन किए थे। वैज्ञानिकों ने बताया कि शनि का एक बर्फीला चंद्रमा था। वैज्ञानिकों ने इसको क्रिसलिस नाम दिया है। यह शनि ग्रह के थोड़ा बहुत करीब आने के बाद 100 से 200 मिलियन वर्ष पहले टूट गया। इसके कुछ टुकड़े छोटे बर्फीले टुकड़ों में टूट गए, जिससे शनि के वलय बन गए और अधिकांश टुकड़े शनि ग्रह से टकरा गए। वैज्ञानिकों ने जटिल गणितीय मॉडल और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से इस घटना का स्पष्टीकरण किया है। आपको बता दें कि यह खोज सबसे पहले कैसिनी ह्यूजेंस मिशन ने की थी, जिसे आमतौर पर कैसिनी कहा जाता है। ये मिशन नासा, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी यानी ईएसए और इटालियन अंतरिक्ष एजेंसी एएसआई के बीच सहयोग का नतीजा था। इस मिशन को शनि ग्रह और उसकी प्रणाली का अध्ययन करने के लिए तैयार किया गया था। मिशन को अक्टूबर 15 उन्नीस यानी 15 अक्टूबर उन्नीस को टाइटन 4 से छोड़ा गया था। इसमें Cassini flagship class robotic probe और ह्यूजेंस एक लैंडर था। ह्यूजेंस शनि के सबसे बड़े चंद्रमा टाइटन पर भी उतरा था। कैसिनी शनि की यात्रा करने वाला चौथा अंतरिक्ष यान था और इसकी कक्षा में प्रवेश करने वाला पहला। पृथ्वी से इसका अंतिम कांटेक्ट 15 सितंबर 2017 तक हुआ। आइए जल्दी से देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल है, जलवायु परिवर्तन के कारण पैदा हुआ कॉफी संकट किस देश से संबंधित है? ब्राजील, वेनेजुएला, ग्वाटेमाला या फिर मैक्सिको। दूसरा सवाल, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना अप्रैल 2014 में शुरू हुई थी। योजना के तहत सरकार ने 2.95 करोड़ आवासों को बनाने का लक्ष्य रखा था। योजना के लाभार्थियों की पहचान 2011 की जनगणना के आधार पर की गई थी।
योजना को पूरा करने के लिए प्रारंभिक समय सीमा मार्च 2020 तय की गई थी। सही कथनों को चुनिए, दो और तीन, एक और तीन, एक, दो और चार या फिर दो और चार। आइए अब कल जो सवाल पूछा गया था उसका जवाब देख लेते हैं। नेशनल हेल्थ अकाउंट 2018-19 की रिपोर्ट से संबंधित गलत कथन चुनिए। कुल स्वास्थ्य खर्च 2014-15 में जीडीपी का 3.9 प्रतिशत था और 2018-19 में घटकर जीडीपी का 3.2 परसेंट हो गया। देश की जीडीपी के अनुपात में सरकारी खर्चे 2017-18 की तुलना में कम हुए हैं। भारत में आउट ऑफ पॉकेट खर्चों में पिछले सालों की तुलना में वृद्धि आई है। कुल स्वास्थ्य खर्च के प्रतिशत के रूप में भी सरकारी खर्चे में वृद्धि देखी गई है। इसका सही उत्तर है option C, national health account 2018-19 की रिपोर्ट के मुताबिक भारत में आउट ऑफ पॉकेट खर्चों में पिछले सालों की तुलना में कमी आई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। कल रात फिर आपसे मुलाकात होगी पूरे हफ्ते के बुलेटिन के कंपाइलेशन के साथ। अपना ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। जो सवाल मैंने पूछा है उसके जवाब ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए और ये भी बताइए कि आपको ये प्रोग्राम कैसा लग रहा है। अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कीजिए। नमस्कार, कल फिर मिलते हैं रात नौ बजे कंपाइलेशन के साथ।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।